नमस्कार मेरे प्यारे मित्रो भाई भेनो आज में राजिंद्र कुमार शर्मा पीम के के जैम्स जोरी वजार जैपुर से एक बार फिर आपके सामने प्रस्तुत है आज के हम इस एपिसोड के अंदर इस भागदोड की दुनिया के अंदर जो बहुत से लोग दुखी हैं इसमें हम आपको बता रहे हैं कि अंदिकार से प्रकाश की और कैसे पहुंचे हर इंसान भागदोड की इस जिंदिगी के अंदर कोई ने कोई समश्चाव से ग्रसित है कोई काले जादू के टोने टोटकों से ग्रसित है कोई उपर नीची के टोटकों से ग्रसित है कोई आर इदर भटकते रहते हैं इस भटकती आत्मा के तरह इदर कभी इदर जा रहे हैं कभी उदर जा रहे हैं कभी किस के पास में जा रहे हैं कभी किस के पास में जा रहे हैं पेसो की वेस्ट आफ मनी इतना पेसो का नुकसान हो रहा है फिर भी उनके हाथ कुछ नहीं लगता हमारे इस प्रतिष्टान के अंदर आप हमसे व्यक्तिगत और फोन पे संपर्ख कर सकते हैं हमारे यहाँ पर हर इनसान का उज्वल भविश्य बनाने के लिए उसकी उज्वल कामना के लिए हम यह एपिसोड बना रहे हैं हमने इस एपिसोड में यह बता रहे हैं कि कोई भी इनसान क किसी भी समस्याओं से ग्रसित हैं आप हमसे व्यक्तिगत आकर यहां पर संपर्ख कर सकते हैं फोन पर संपर्ख कर सकते हैं हम यहाँ पर होरस्कॉप के जरिये होरस्कॉप तो नहीं है तो प्रेश्न कुंडली के जरिये हम उसका निदान करते हैं आप किसी भी समस्याओं से है हमारे यहां पर एक बहुत छोटा सा उकवाई के जरिये हम उसको समस्याव का निदान कर देते हैं हम यहां रत्नों के जरिये भी उप्चार बताते हैं मंत्रों के जरिये भी उप्चार बताते हैं दान पुन्य के जरिये भी हम उप्चार बताते हैं आप हमारे इस प्रतिश नहीं मिल सकते हैं, То आप हमारे को फोन पे संपरक करके उस समस्याओं से निजात पा सकते हैं हमारे यहाँ पर कोई भी ऐसा ब्रह्म में डालने वाला जाल नहीं है, ना हमारे रुद्राश के जिरे भी इस प्रतिष्टान के माद्यम से हम उसका निदान करते हैं आप आके हम से संपर्क करें में राजिंद्र कुमार शर्मा पीम के के जैम्स जैपुर से बोल रहा हूं आप हमारे यहां पर किसी भी प्रकार से संपर्क कर सकते हैं हमारे यहां पर डिस्क् संपर्ग करें नहीं तो फॉन और फॉन पर भी संपर्ग कर सकते हैं